हेलो गाइस, आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो UP स्कॉलर्शिप 2022 को लेकर के DWO से एक जानकारी जो निकल कर आई है और ये जानकारी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज बहुत सारे छात्र आज DWO ऑफिस गए थे, वहाँ पर जो उनको इन्फॉर्मेशन मिली है वो सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको बताने वाले हैं। सभी साथी जो पहले तो चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें, पुराने भी हैं और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अभी जो है इसका काम बहुत ज़्यादा चलने वाला है। ये कम से कम बीस मार्च तक आप सभी लोगों का फॉर्म वेरीफाई होगा, पच्चीस मार्च तक आप सभी लोगों का जो है स्कॉलरशिप आपके अकाउंट में क्रेडिट किया जाएगा। तो अभी इसमें बहुत सारे काम है और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस चैनल के माध्यम से आपको मिलने वाली है, तो सभी लोग पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सबसे पहले हम आप सभी लोगों को बता दें कि आज जो है आपके फॉर्म करेक्शन की आज लास्ट डेट है। हो सकता है कि कल भी आपकी साइट चले, बट कल का इंतजार आपको नहीं करना। मैं बार बार यही बता रहा हूं, अगर आपका करेक्शन कुछ है और करेक्शन पोर्टल आपका ओपन हो रहा है तो आप लोग उस करेक्शन को करवा दें। सबसे पहले तो हम बात करने वाले हैं कुछ और चीजों के बारे में, जैसे कि पेंडिंग वालों के बारे में। तो जिन भी छात्रों का पेंडिंग आज भी दिखा रहा है, आज के डेट में दिखा रहा है, उन सभी को बीस मार्च तक इंतजार कर रहा करना होगा। बीस मार्च तक सभी का पेंडिंग की समस्या खत्म हो जाएगी। जो DWO ऑफिस से जो जानकारी आज मिली है, वहां पर छात्र गए थे, वहां पर यही पूछा गया, वहीं पर बताया गया है कि पेंडिंग की समस्या बीस मार्च तक समाप्त हो जाएगी। और ऐसा नहीं कि बीस मार्च को ही आपका समाप्त होगा, आपका कल भी समाप्त हो जा सकता है, परसों भी समाप्त हो सकता है, लेकिन बीस मार्च के अंदर सभी का पेंडिंग का समस्या जो है वो समाप्त हो जाएगा। उसमें एक सबसे बड़ी बात जो है एक और निकल कर आई है, और वो बात निकल कर आई है, कुछ छात्र ऐसे हैं जिनमें करेक्शन का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। तो वहां पर छात्रों ने पूछा कि मेरे में करेक्शन का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो क्या करें, हम लोग कैसे करेक्शन करवाएंगे। तो उन्होंने ये कहा है कि अगर आपका फॉर्म वेरीफाई है, सब कुछ सारी चीजें वेरीफाई हैं, बस आपका कहीं भी एक छोटा सा कोई मिस्टेक है तो उसके लिए परेशान नहीं होना, ये उन्होंने बताया है। लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि अगर आपको कोई तसल्ली चाहिए तो आप एक एप्लीकेशन के साथ में आप अपने कॉलेज में, समझ रहे हो ना, एक एप्लीकेशन और जो आपकी त्रुटियां हैं उनको आप ले, उनके बारे में एप्लीकेशन लिखकर आप अपने कॉलेज में दे दीजिए। जब कॉलेज में डाटा भेजा जाएगा, आप सभी का जितना भी करेक्शन है उसका एक डाटा कॉलेज में भेजा जाएगा। अगर कॉलेज वालों ने सब कुछ सही मार दिया, टिक टिक मार दिया, तो आपका सब कुछ सही हो जाएगा, कोई उसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। साथ ही साथ हम आप सभी लोगों को बता दें कि कुछ छात्र ऐसे होंगे जिनमें करेक्शन का ऑप्शन नहीं आ रहा होगा, वो छात्र बहुत ज्यादा परेशान होंगे कि सर आप इतने समय जो है वीडियो बना रहे हैं और अब हम कैसे स्कूल जाएंगे, कैसे कॉलेज जाके एप्लीकेशन जमा करेंगे। तो हम आप सभी लोगों को बता दें कि अभी दो तीन दिन का इसके लिए समय है, ठीक है। आज जो है करेक्शन पोर्टल बंद हो सकता है रात में, लेकिन आप कॉलेज में जाकर एक से दो दिन में आप उनको एप्लीकेशन दे सकते हैं। यहां पर सीधा सीधा इनकी ऑफिशियल नोटिस में भी लिखा है, हम आप सभी लोग को यहां पर बता देते हैं। यहां पर आप देख लीजिए, बिल्कुल मैं आपको दिखा देता हूं उन सारी चीजों को कि कहां पर ये चीजें लिखी गई हैं, उसको आप देख लीजिए। यहां पर लिखा है, आप बारह नंबर पॉइंट पर देख लीजिए, ऑनलाइन आवेदन पत्र की त्रुटियों को ठीक करके छात्र छात्राओं द्वारा समस्त वांछित संलग्नों सहित शिक्षण संस्थान में जमा किया जाना। तो आप देख सकते हैं तीन दिन के अंदर अगर आप कोई करेक्शन आज मान लें आपने करेक्शन किया होगा तो तीन दिन के अंदर आपको वहां पर जाना है। अगर आपको एप्लीकेशन लेकर जाना है तो भी आपको तीन दिन के अंदर जाना है और आपका जो सारे भी डाउट है वो सारी चीजें सही हो जाएंगी। बाकी आप जो है आप सभी लोग बिल्कुल तैयार रहिए, पच्चीस मार्च तक आपका आ जाएगा। अगर आपका बिल्कुल सही वेरीफाइड रिकमेंडेड है तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। ये उन छात्रों के लिए जिन लोगों का अभी पेंडिंग बता रहा है, तो पेंडिंग वालों को तो नहीं घबराना है, वो तो बीस मार्च तक अपने आप ही सही हो जाएगा।
मार्क्स मिसमैच, ये सारे जो भी समस्या वाले छात्र हैं उनको अपने कॉलेज में जाके बात कर लेना है। कुछ लोगों का डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट बताता है, तो डुप्लीकेट वाले छात्र जाहिर सी बात है आपके घर में या तो आपके मम्मी आप, आपके पापा का जो इनकम सर्टिफिकेट है वो दो तीन भाई बहनों ने यूज किया होगा, या कुछ लोग क्या है अपने दोस्तों को भी दे देते हैं कि लो भैया तुमने इनकम नहीं बनवाया तो मेरा वाला ही यूज कर लो। तो ऐसे छात्रों का जो है ये चीजें आ सकती है। तो भाई जो दोस्तों को दिए हैं उनकी तो भाई गलत बात है। अगर मम्मी पापा के एक मतलब भाई बहन है दो लोग, तो अगर उन्होंने यूज किया तो कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने कॉलेज में एप्लीकेशन देकर आप इस चीज को सही करवा सकते हैं। जब आप लोगों ने फॉर्म भरा होगा तब भी मैंने इस चीज के बारे में बताया था कि अगर आप एक इनकम सर्टिफिकेट दो लोग यूज करो तो उससे बचिए, आप दो इनकम सर्टिफिकेट अलग अलग बनवा लो तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ये चीज मैंने आपको बताया था, लेकिन वही बात है ना कि कुछ छात्र ऐसे होंगे जो फॉर्म भरने के बाद इस चैनल पर आए होंगे तो उन लोगों को ये कमियां जो है देखने को मिली होंगी। तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, अगर आपकी कोई भी करेक्शन है और आपके करेक्शन ऑप्शन नहीं आ रहे हैं तो आपको अपने कॉलेज में एप्लीकेशन वहां पर जाकर दे देना है जो भी चीजें हैं, ठीक है। इतनी सारी अपडेट है, अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।